नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आप सबों के सुख, शांति और समृद्धि की मैं ईश्वर से कामना करता हूं। आज आप लोगों को सीधे मैं उस न्यूज की तरफ लिए चलता हूं जो ब्लूमबर्ग क्विंट पर छपा है। इसमें यह कहा जा रहा है कि टॉप के जो नाइन लिस्टेड डेवलपर्स हैं उनके होम बुकिंग में 57% की बढ़त हुई है। अगर पिछले साल के शुरू के छमाही को देखें और इस साल के शुरू के छमाही को देखें, टॉप के जो नौ लिस्टेड कंपनीज हैं उनके बुकिंग में सत्तावन परसेंट का हाइक हुआ है। एक रिपोर्ट इसमें पब्लिश किया है जिसमें कि नौ कंपनियों का यहाँ पर ब्यौरा उन्होंने दिया है। देखिए, इस वीडियो को लाने का मकसद ये है कि आप जानें कि रियल एस्टेट में एक बूम आया हुआ है और इस बूम का फायदा बहुत सारी कंपनियों को मिल रहा है, लेकिन वो टॉप की कंपनियां जो इस बूम का सबसे ज़्यादा फायदा उठा रही हैं उन कंपनियों को आप जानें और उनमें भी जो टॉप की तीन कंपनियां हैं उनका मैं एक कंपैरिजन आप लोगों को दिखाने वाला हूं, तो ध्यानपूर्वक देखिए और बने रहिए वीडियो के साथ। देखिए, 2021 का जो पहला छमाही था उससे तुलना की जा रही है 2022 के पहले छमाही से। तो देखिए, गोदरेज प्रॉपर्टीज जिसमें सेल्स 2600 करोड़ का था वो बढ़कर तीन हजार इक्यावन करोड़ का हो गया है। मैक्रोटेक नंबर टू 1575 करोड़ का सेल्स था जो बढ़कर 2960 करोड़ हो गया है, यहाँ करीब करीब डबल हो गया है। प्रेस्टीज में देखिए पंद्रह सौ चौरासी करोड़ 1584 करोड़ का सेल्स था जो बढ़कर 2845 करोड़ हो गया है। शोभा देखिए फोर्थ नंबर पर है, 1177 करोड़ 1177 करोड़ से बढ़कर 1731 करोड़ 1713 करोड़ के आसपास है। और इसी तरह फिफ्थ नंबर पे देखिए ब्रिगेड है जो कि 788 करोड़ का सेल्स करता था, वो इस समय बढ़कर 1277 करोड़ कर रहा है, लगभग डेढ़ गुना की वृद्धि है यहाँ पे। ओबराय में देखिए, ओबराय रियल्टी में 352 करोड़ का सेल्स था 2021 में, जो कि बढ़कर इस समय 2022 में पर ओबराय रियल्टी में ये जो बुकिंग है ये तीन गुना के आसपास पहुंच गया है, मामूली बात नहीं है। उसके बाद पूर्वांकारा है जो कि 893 करोड़ का सेल्स कर रही थी, वो अभी 911 करोड़ का कर रही है। कोल्टे पाटिल 358 करोड़ का सेल्स कर रहा था जो 677 करोड़ का सेल्स इस समय कर रहा है। और महिंद्रा लाइफ स्पेसेस को देखिए लास्ट नाइन्थ जो कि 154 करोड़ का सेल्स कर रहा था, 448 करोड़ का सेल्स कर रहा है, यहाँ भी तीन गुना से ज़्यादा की वृद्धि हुई है। तो एक चीज़ देखने को आती है कि टॉप के जो तीन प्लेयर्स यहाँ पे दिख रहे हैं हमें, पहला है गोदरेज, गोदरेज प्रॉपर्टीज, दूसरा है मैक्रोटेक और तीसरा है प्रेस्टीज। तो हम इन तीनों की बात करते हैं क्योंकि वॉल्यूम सबसे ज़्यादा इन्हीं के हैं। अगर चाहें कि बाकियों का भी स्टडी करना है तो आप इसका सेल्फ स्टडी कर सकते हैं और मैं आपको इसके लिए हिंट देता हूं कि आप जाकर जो fundamentals हैं वो देख सकते हैं स्क्रीनर पर और अकॉर्डिंगली आप कंपेयर कर सकते हैं। देखिए, मैंने जो कंपैरिजन के लिए तीन कंपनियां चुनी हैं वो है गोदरेज प्रॉपर्टी, प्रेस्टीज एस्टेट और मैक्रोटेक। तो इन तीन में भी अगर आपको चुनना हो, एक तो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम का सर्ज यहीं पर देख, देखने को मिल रहा है और इन तीन कंपनियों में भी बेहतरीन कौन है अगर ये देखें तो देखिए गोदरेज प्रॉपर्टी ऑब्वियसली बहुत ही प्रेस्टीजियस कंपनी है, लेकिन फंडामेंटल देख के आपको निराशा होगी। अंठावन हज़ार करोड़ की कंपनी है, जबकि प्रेस्टीज एस्टेट सत्रह हज़ार करोड़ की कंपनी है और मार्क मैक्रोटेक डेवलपर्स जो है ये सिक्सटी वन थाउजेंड यानी कि इकसठ हज़ार करोड़ की कंपनी है। देखने में मैक्रोटेक डेवलपर्स यहाँ पर सबसे ज़्यादा मार्केट कैप वाली कंपनी है और सबसे कम प्रेस्टीज एस्टेट का मार्केट कैप है जो कि सत्रह हज़ार करोड़ है। यहाँ पर एक चीज़ देखिए, स्टॉक पी गोदरेज प्रॉपर्टी में आपको नहीं दिखेगा क्योंकि ये कंपनी दरअसल लॉस मेकिंग कंपनी है। स्टॉक पी प्रेस्टीज एस्टेट में देखिए 44.9 है, जबकि स्टॉक पी मैक्रोटेक डेवलपर का 66.6 है। ऑब्वियस है कि गोदरेज प्रॉपर्टी का जो पीई है आ, वो तो यहाँ पर काउंट होता ही नहीं है। तो सबसे जो बेहतरीन और सबसे जो सस्ते वैल्यूएशन पर आपके पास अवेलेबल स्टॉक है वो है प्रेस्टीज एस्टेट। तो यहाँ पर मैं डबल टिक कर रहा हूँ क्योंकि मैक्रोटेक डेवलपर से ये सस्ते पर आपको मिल रहा है। उसके बाद देखिए प्राइस टू बुक वैल्यू जो है गोदरेज प्रॉपर्टी का 7.1 है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, और प्रेस्टीज एस्टेट के लिए 2.63 है, ये काफ़ी कम है उसके मुकाबले। और मैक्रो डेवलपर्स में अगेन 9 के आसपास है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा है। तो प्राइस टू बुक वैल्यू के रिस्पेक्ट में देखें तो अगेन प्रेस्टीज एस्टेट को यहाँ पर मैं फिर से डबल टिक देता हूँ क्योंकि तीनों में सबसे बेहतरीन है, आप देख रहे हैं। इसके बाद देखिए प्लेज्ड परसेंटेज गोदरेज प्रॉपर्टी में नहीं है, प्लेज्ड परसेंटेज प्रेस्टीज एस्टेट में भी नहीं है, जबकि प्लेज्ड परसेंटेज मैक्रोटेक डेवलपर्स में 33% है। बहुत बड़े कंसर्न की बात है। अब एक चीज़ देखिए, डेट जो है गोदरेज प्रॉपर्टी में सैंतालीस सौ निन्यानवे करोड़ का है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर फ्री कैश फ्लो भी नेगेटिव में ही है, माइनस सेवन नाइन्टी सेवन करोड़, यानी कि डेट तो है ही, साथ में फ्री फ्री कैश फ्लो भी नेगेटिव में है। जबकि आप प्रेस्टीज एस्टेट में देखिए डेट यहाँ पर ऑफ कोर्स छप्पन सौ अड़तालीस करोड़ है, fifty six hundred forty eight crore है, लेकिन फ्री कैश फ्लो यहाँ पर 1171 करोड़ है। आप यहाँ पर अगर डेट देखें मैक्रोटेक डेवलपर्स का तो बहुत बड़ा है, यह है पंद्रह हजार करोड़ के आसपास, फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ के आसपास, और फ्री कैश फ्लो भी ऑफ कोर्स यहाँ पर ज़्यादा है, two thousand five hundred thirty crore के आसपास। तो इन दोनों में गोदरेज प्रॉपर्टी इस पैरामीटर पर तो फिट नहीं बैठती है, फिट बैठता है तो कौन, प्रेस्टीज एस्टेट और मैक्रोटेक डेवलपर्स, जहाँ की फ्री कैश फ्लो काफ़ी ज़्यादा है। और यहाँ पर आप गौर करेंगे कि debt to equity Prestige Estate के लिए सिर्फ 0.84 है, जबकि मैक्रोटेक डेवलपर्स के लिए जो डेट टू इक्विटी है 2.05 है। तो 2.05 डेट टू इक्विटी काफ़ी ज़्यादा है प्रेस्टीज स्टेट के मुकाबले। तो अगेन प्रेस्टीज स्टेट को यहाँ पर मैं डबल टिक देता हूँ। प्राइस टू बुक वैल्यू में ऑलरेडी डबल टिक है। फ्री कैश फ्लो देखिए, सिर्फ पाँच हज़ार, साढ़े पाँच हज़ार करोड़ का डेट लेकर इसने 1171 करोड़ का फ्री कैश फ्लो जनरेट किया है, जबकि यहाँ 15,000 करोड़ पर मैक्रोटेक डेवलपर्स ने 2530 करोड़ का फ्री कैश फ्लो जनरेट किया है। तो बड़ा ऑब्वियस है मैक्रोटेक डेवलपर्स डेट ज़्यादा ले रहा है और फ्री कैश फ्लो उसके मुकाबले कहीं कम कर रहा है प्रेस्टीज स्टेट के मुकाबले। तो इस मामले में भी प्रेस्टीज स्टेट को मैं डबल टिक देता हूँ। यहाँ पर R O C twelve point three percent है और R O C Godrej property का सिर्फ 0.63% है। तो यहाँ पर ऑब्वियसली प्रेस्टीज स्टेट का गोदरेज के रिस्पेक्ट में काफ़ी बढ़िया आर ओ सी है और मैक्रोटेक डेवलपर्स का 7.11 है। तो तीनों में आर ओ सी सबसे ज़बरदस्त प्रेस्टीज स्टेट का है। मैं अगेन इसको डबल टिक दे रहा हूँ। आर ओ ई देखिए, गोदरेज प्रॉपर्टी का 3.38%, प्रेस्टीज स्टेट का 6.5% के आसपास आर ओ ई है, जबकि मैक्रोटेक डेवलपर्स का माइनस सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंट है। तो इन इस पैरामीटर पर भी सबसे बेहतरीन प्रेस्टीज स्टेट मुझे दिखता है। अगेन इसको मैं डबल टिक दे रहा हूँ। फेस वैल्यू भी इसका टेन रुपीज़ है, मैक्रोटेक का भी टेन है और गोदरेज प्रॉपर्टीज़ का फाइव रुपीज़ है। तो इस मामले में भी आप देखेंगे कि मुकाबला प्रेस्टीज स्टेट और मैक्रोटेक डेवलपर्स में ही है। तो अगेन गोदरेज प्रॉपर्टी को आप देख रहे हैं हर मामले में हर पैरामीटर पर पिछड़ता हुआ। हालांकि गोदरेज प्रॉपर्टीज़ की अपनी एक खासियत है और ये प्रीमियम सेगमेंट में काम करती है, मगर जो सारे पैरामीटर्स पर आप देख रहे हैं ये बहुत ही डाउन दिखता है। यहाँ डिविडेंड यील्ड भी देखेंगे तो गोदरेज प्रॉपर्टी का ज़ीरो है और मैक्रोटेक के लिए भी ज़ीरो है, जबकि प्रेस्टीज स्टेट इसमें भी इन दोनों से ही आगे है, पॉइंट थ्री फोर परसेंट का डिविडेंड यील्ड ये भी देती है। तो तमाम पैरामीटर्स पर आपने देखा, मैंने चेक करके आपको दिखाया कि प्रेस्टीज स्टेट सबसे बेहतरीन हालत में है, पीई भी कम है इसका, इसका आर ओ सी आर ओ ई भी उन दोनों से बेहतर है। और अभी अभी मैंने बताया आपको ब्लूमबर्ग का जो न्यूज़ था कि इन तीनों ही स्टॉक में बहुत बड़े वॉल्यूम में बुकिंग हो रही है, सबसे ज़्यादा वॉल्यूम इन्हीं के हैं। तो और इन तीनों में भी सारे पैरामीटर्स पर जो खरा उतरता है वो प्रेस्टीज स्टेट्स है। इसलिए जो मेरा चॉइस है, जो मेरा रिकमेंडेशन है वो प्रेस्टीज स्टेट्स है। मैंने प्रेस्टीज स्टेट को पहले भी रिकमेंड किया है, जहाँ तक मुझे याद है मैंने व्हाट्सएप ग्रुप पर भी इसको ज़ोर शोर से रिकमेंड किया था। हमारा एक प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप है जो कि सिर्फ पैटर्न मेंबर्स के लिए है और बड़े ही नॉमिनल फीस पर हम इसका मेंबरशिप देते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप के लिए जो मेजर फैसिलिटीज़ हैं वो ये हैं कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप मेरे कॉन्टैक्ट में रह सकते हैं ग्रुप के माध्यम से, और वीक में एक बार मुझसे बात भी कर सकते हैं अपने स्टॉक के बारे में, पोर्टफोलियो के बारे में, या कोई एडवाइस चाहिए, कोई सजेशन चाहिए उसके लिए भी। जो हमारा क्वार्टरली यहाँ पर टारगेट है वो 15 परसेंट पर क्वार्टर है, तो एनुअल देखें तो 60 परसेंट के आसपास बनता है, लेकिन हमने घटा के इसको 40 टू 50 परसेंट ही रखा है। और यूनिक स्टॉक्स जो मैं यूट्यूब पर नहीं ला पाता वो सारे स्टॉक्स मैं इस व्हाट्सएप ग्रुप में रिकमेंड करता हूँ और बड़ा ही धमाकेदार परफॉर्मेंस है इन मेरे सारे स्टॉक्स का। अगर आपको ये शक हो, कोई डाउट हो कि मेरे स्टॉक्स क्या सचमुच हर क्वार्टर में 15 परसेंट का गेन देते हैं, तो सजेशन दूंगा कि आप मेरे सारे के सारे पिछले वीडियोस जाकर देखिए, 10 20 50 100 वीडियोस देखिए और सबसे पहले आप ये सुनिश्चित करिए कि क्या मेरे स्टॉक्स हैं सचमुच उन्होंने इतना बड़ा गेन दिया है, कि कहीं मैं झूठ तो नहीं बोल रहा हूँ। तो सबसे पहले आप आश्वस्त हो जाइए, और अगर आश्वस्त हो जाइए और आपको लगे कि आप मेरे इस व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ, top share ideas at the rate Gmail dot com, Gmail dot com ये मेरा ईमेल आईडी है। टॉप Share Ideas तो आप जानते ही हैं, मेरे चैनल का नाम है, इसमें at the rate Gmail dot com जोड़ देंगे तो ये मेरा ईमेल आईडी है। यहाँ अपना नेम एंड मोबाइल नंबर मुझे सेंड कर दीजिए और मैं आपको एक लिंक भेजूंगा। जैसे ही नॉमिनल फ़ीस जो हमारा इस व्हाट्सएप ग्रुप के लिए है, जैसे ही आप उसको पे करते हैं तो आप इस व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल कर लिए जाते हैं और आपको इमीडिएट 24 आवर्स के अंदर अपडेट्स मिलने शुरू हो जाते हैं। मैं यहाँ पर ये इस, इस बात को क्लियर कर दूं कि मैं बहुत सारा लर्निंग उस ग्रुप पे नहीं देता क्योंकि आपका फोकस हट जाता है। वहाँ मैं एक इकोसिस्टम आपको देता हूँ जिसमें कि बड़े ही फोकस्ड वे में जो मेरे स्टॉक्स हैं उन पर आप ट्रेड करिए और हर तीन महीने में लगभग पंद्रह परसेंट का जो है अपने पोर्टफोलियो पर गेन लेकर निकलते रहिए। तो साल में करीब करीब सिक्सटी परसेंट होता है, लेकिन फिर भी घटाकर हमने फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट ही किया है क्योंकि मार्केट में बहुत सारा उथल पुथल चलता रहता है। मैं आपको बता दूं कि जितने भी म्यूचुअल फंड या पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज हैं वो लगभग पंद्रह से बीस परसेंट का कैगरी देते हैं, जबकि हम चालीस से पचास परसेंट हमारा लक्ष्य है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहे। कमेंट सेक्शन में बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, कैसा वीडियो आप चाहते हैं, किन स्टॉक्स पे चाहते हैं, और कुछ और भी जानकारी लेनी हो तो बेधड़क पूछिए। मिलता हूँ आप लोगों से इसी तरह के एक ज़बरदस्त वीडियो में कल फिर से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।